साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि अभी तक हमने टूल्स टेक्निक को भी स्टार्ट किया था और हमने फ्लोरेसेंस रिजोनेंस एनर्जी ट्रांसफ़र और फ्रेट और फ्रैप, ये दो technique basically fluorescence recovery after photo bleaching, ये दो टॉपिक को हमने कवर किया था। और आज हम जो तीसरे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं, जो बेसिकली एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, और वो टॉपिक है DNA FINGERPRINTING. तो इसके बारे में आपको बेसिक नॉलेज होगा ही, और इसके अलावा भी आप डीएनए को जानते ही हैं। तो बस हम यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कवर करेंगे और आपके ए, ताकि क्वेश्चंस आप एग्जाम में आपके सॉल्व हो सके। तो ये एक कह सकते हैं कि बर्निंग टॉपिक है जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली जैसा कि आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पैराग्राफ में यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, जो कि मैं अभी हाईलाइट करता हुआ चलूँगा, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा है, DNA fingerprinting involve determining certain sequence in the DNA called as repetitive sequence. तो ये आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है कि जो DNA FINGERPRINTING की टेक्निक है वो किस बात पे आधारित है। तो क्या होता है कि वहाँ पे कुछ रिपीटेटिव सीक्वेंस होते हैं जो मतलब बहुत ज़्यादा टाइम रिपीट होते हैं। These repetitive sequence are also called as satellite DNA भी इनको बोला जाता है, which generally do not code for any protein. तो ये क्या करते हैं, किसी प्रोटीन को कोड नहीं करते हैं, but form a large portion of the human genome. और ये इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता चल रहा हूँ, जैसा कि आपको पता भी होगा कि ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जब सीक्वेंस किया गया तो उसमें ये पाया गया कि 98% जो आपका जीन होता है वो नॉन कोडिंग होता है, ठीक है। मतलब वो प्रोटीन को कोड नहीं करते हैं, केवल 2% जीन जो होते हैं, इसको यही स्टेटमेंट लिखा रहता है, लेस देन 2% जो होता है वो जीनोम को कोड करता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात आप याद रखेंगे। तो ये जो आपकी फिंगरप्रिंटिंग की स्टोरी है वो ये नॉन कोडिंग डीएनए पर आधारित है, ठीक है। तो ये इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। इसको हम सैटेलाइट डीएनए बोलते हैं। हालांकि यहाँ पे मैं एक और बात आपको बताता चल रहा हूँ, जो कि बेसिकली इनको जब आप सेक्रे मतलब जब आप डीएनए को आइसोलेट करके अगर आप इसकी स्टडी करते हैं तो आप यहाँ पे जो वो सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक अपनाते हैं वो यहाँ पर जो होती है वो डेंसिटी सीजियम क्लोराइड, ये आप हमेशा याद रखेंगे, सीजियम क्लोराइड एक होता है, डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन होता है, राइट। तो उसकी मदद से हम इसको आइसोलेट करते हैं। हालांकि ये जो डीएनए होते हैं इसमें कुछ मिनी सैटेलाइट होते हैं, कुछ माइक्रो सैटेलाइट होते हैं। तो खैर इनको जो हम टेक्निक से सेपरेट करते हैं वो डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन होता है और सीजियम क्लोराइड मेथड होता है, मतलब सीजियम क्लोराइड का इसमें यूज़ किया जाता है, राइट। ये आपको याद हो गया होगा, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट ऐसा नहीं है। फिर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे हम थोड़ी इसकी हिस्टोरिकल अकाउंट को जानेंगे। It is a technique to identify a person on the basis of its DNA specificity के आधार पे करते हैं। इस टेक्निक को जो इन्वेंट किया है वो सर एलेक जेफरे ने किया है 1984 में।
तो ये क्वेश्चन आईसीएमआर में आया हुआ क्वेश्चन है। इसके अलावा इन्हीं को हम फादर ऑफ DNA FINGERPRINTING बोलते हैं। इसके अलावा जो भारत में DNA FINGERPRINTING को डेवलप किया है वो डॉक्टर वी के कश्यप और लालजी सिंह। तो यहाँ पे मैं आपको बताते चल रहा हूँ जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आपसे ये पूछा जाता है कि father of father of DNA fingerprinting अगर आपसे पूछा जाता है तो इसके जो आंसर होते हैं वो एलेक जेफरे आप आंसर करेंगे, राइट। इसके अलावा अगर आप इंडिया में अगर आप पूछा जाएगा, ठीक है, तो ये जो है ये डॉक्टर लालजी सिंह, आप इनको याद रखेंगे। बेसिकली ये बहुत ही फेमस साइंटिस्ट हैं जो कि ये बीएचयू में इन बीएचयू से इनका रिलेशन है, तो आप ये हमेशा याद रखेंगे डॉक्टर लालजी सिंह। ऐसे क्वेश्चन आने की संभावना एग्जाम में बनी रहती है, तो आप ये इन्फॉर्मेशन को याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद DNA of human is almost the same for all individual but very small amount that differ from person to person, और इसी चीज़ को फॉरेंसिक साइंटिस्ट एनालाइज करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। These differences को हम क्या बोलते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म बोलते हैं, मतलब वो मैनी फॉर्म्स में होते हैं and are the key of the DNA typing. मतलब FINGERPRINTING का जो अगर आपसे ये सब ऑप्शन में दिया जाएगा, हाईली पॉलीमॉर्फिज्म सीक्वेंस होते हैं, ये सब इसका की फैक्टर होता है। Polymorphism are most useful to forensic scientist. It consist of variation in the length of DNA at specific location पर क्या होता है, वेरिएशन होता है, जिसको हम रेस्ट्रिक्टेड फ्रेगमेंट बोलते हैं। It is most important restricted fragment होते हैं, ठीक है। Segment, it is most important segment for DNA test made up of short repetitive nucleotide sequence होते हैं, जिनको हम वीएनटीआर्स भी बोलते हैं। जैसे कि आप इनको कह सकते हैं variable number of tandem repeat, ठीक है। मतलब ये जो होते हैं वो बहुत टाइम रिपीट होते हैं, तो ये सब एक इसके डिफरेंट नाम है और डिफरेंट इसके टर्म्स यूज होते हैं। और वीएनटीआर्स को ही मिनी सैटेलाइट्स बोला जाता है, जो कि एलेक जेफरे साहब ने इसको डिस्कवर किया था, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। तो restricted fragment consist of hyper variable repeat region of DNA having a basic repeat sequence 11 से 60 बेस पेयर, और ये दोनों ही साइट्स पर रेस्ट्रिक्शन साइट पे लगे हुए होते हैं, ठीक है। कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। The number and position of mini satellites या वीएनटीआर इन रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं ईच डीएनए में, यही इसकी कोडिंग है। And length of restricted fragment depends on number of VNTR. मतलब ये जो आपका मिनी सैटेलाइट में जो वीएनटीआर है, वेरिएबल नंबर टेंडम है, इनकी नंबर और पोजीशन हर मनुष्य में डिफरेंट डिफरेंट होगी। तो यही जो है ये एक की फैक्टर है DNA FINGERPRINTING का। Therefore when the genome of two peoples are cut using the same restriction enzyme, तो आप ये भी हमेशा याद रखेंगे, ये डीएनए में जैसा कि अगर आप बायोटेक से हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपको ये पता होगा, अन्यथा आपको ये हमेशा याद रखना है जब भी हम बायोटेक की स्टडी करते हैं और जब भी हम एंजाइम से कट करने की बात करते हैं, तो चाहे अगर दो सेपरेट मान लीजिए कि सेल्स होंगी या दो सेपरेट चीज़ें होंगी, मान लीजिए कि ये ह्यूमन का है और ये मान लीजिए कि बैक्टीरिया का है, तो हमेशा जिस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से हम इसको कट करेंगे, ठीक है, उसी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से हम इसको कट करेंगे। तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको हमेशा याद रखना है, सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम ही इस्तेमाल करते हैं हम। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पे इसको हाईलाइट कर देता हूँ, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बायोटेक्नोलॉजी का, राइट। तो अब हम यहाँ पे देखते हैं, therefore when the genome of two two peoples are cut using the same restriction enzyme, the length of fragment obtain जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, और यही जो होता है इसका की बनता है। These variation in length of restricted fragment को हम आरएफएलपी या रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म बोलते हैं, ठीक है। और जो आपका ये आरएफएलपी होता है distributed throughout human genome are useful for DNA fingerprinting. DNA fingerprinting can be prepared from extremely minute amount of, अब आपको सैंपल क्या चाहिए, तो बहुत ही छोटा अमाउंट आपको चाहिए, जैसे ब्लड हो सकता है, सीमेन हो सकता है, हेयर बल्ब और any other cells of the body. एक माइक्रोग्राम कंटेंट जो होता है वो सफिशिएंट होता है, because हम इसको, आप जानते ही हैं कि पॉलीमरेज चैन रिएक्शन होती है जिसको हम पीसीआर बोलते हैं, उससे हम क्या करेंगे, हम डीएनए के कंटेंट को एम्पलीफाई कर लेंगे अगर हमें ज़रूरत होगी। तो यानी कि एक माइक्रोग्राम जो डीएनए होता है वो सफिशिएंट है, मतलब आप सोच लीजिए कितना कम डीएनए इसके लिए आपको चाहिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं technique of DNA fingerprinting involve the following major step. तो सबसे पहले आपको एक्सट्रैक्शन करना होगा, मतलब डीएनए को आइसोलेट करना होगा by the cell, by cell lysis करेंगे। If the content of DNA is limited होगा तब हम क्या करेंगे, लिमिटेड होगा तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तब हम उसको क्या करेंगे, डीएनए का कंटेंट लिमिटेड होगा तो उसको हम एम्पलीफाइड करेंगे पीसीआर से, जो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से डाइजेशन करेंगे। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम आपके बाद आपको पता ही है, जो कि स्पेसिफिक कट करते हैं, फोर या सिक्स बेस पेयर का सीक्वेंस होता है। H A E A two three जो है वो मोस्ट कॉमनली यूज्ड किया जाता है, ये आप याद रखेंगे। It cut the DNA everywhere the bases are arranged in the sequence G G C C पर ये कट करता है। इसके अलावा मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि आपको ये जो पार्ट है जहाँ पे जो भी आपके इको आर वन पढ़ा होगा या बैम एच वन पढ़ा होगा, तो जो भी जहाँ से कट करते हैं वो सीक्वेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कौन से ब्लंट एंड होता है, कौन से ये आपके स्टिकी एंड देते हैं। हालांकि मैं उसको भी कवर करने की कोशिश करूंगा, बट आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसको तैयार करते रहिए, वो चार्ट आप जरूर लर्न करते रहिए। These restricted fragment transfer कर लिया जाएगा एगारोज पॉलीमर जेल पर, क्योंकि हम डीएनए के लिए कौन से जेल का इस्तेमाल करते हैं, एगारोज जेल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करेंगे, मेथड होता है जिसमें सेपरेट किया जाता है मैक्रोमोलिक्यूल, चाहे वो न्यूक्लिक एसिड या प्रोटीन को भी हम सेपरेट कर सकते हैं on the basis of size और इलेक्ट्रिक चार्ज। जेल जो होता है वो colloid in a solid form. The term electrophoresis आप जानते हैं, migration of charge particle under the influence of electric field, ठीक है। तो इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए।
ठीक है, बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया गया है, मॉलिक्यूल प्रॉपर्टी डिटरमाइन करेगा। ठीक है, मैनी इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल जैसे amino acid, peptide, protein, nucleic acid possess, उनके पास चार्ज होंगे, या तो वो कैटायन होंगे या तो वो एनायन होंगे। ठीक है, मतलब कैटायन पे पॉजिटिव चार्ज होता है और एनायन पे निगेटिव चार्ज होता है। Depending on the nature of the net charge, the charge particle will migrate either to the cathode या वो एनोड की तरफ जाएंगे। कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, ठीक है, by the gel electrophoresis these restricted fragment move toward the positively electrode anode because DNA जो होता है उस पे निगेटिव चार्ज होता है। निगेटिव चार्ज किसकी वजह से होता है? फॉस्फेट के कारण होता है। ये सब बेसिक इन्फॉर्मेशन है। अगर आपको याद करने में प्रॉब्लम होती है तो आप इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं। ठीक है, आप डीएनए को लिखिए, डीएनए एन से आप इसको निगेटिव याद रखिए कि डीएनए पर कौन सा चार्ज है, निगेटिव है, और जेल चलाने पर ये किधर जाएगा, एनोड की तरफ जाएगा। ठीक है, एनोड पर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, तो निगेटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव की तरफ मूव करेगा। होपफुली यहाँ से आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। ठीक है, इसके बाद smaller fragment move toward the positive pole due to less molecular weight. ठीक है, ऑब्वियस सी बात है। So after the gel electrophoresis DNA fragment arrange according to their molecular weight के अकॉर्डिंग वो सेपरेट हो जाएंगे। These separated fragment can be visualised by staining करते हैं with a dye that fluorescent UV radiation. भाई ऑब्वियस सी बात है, आपको पता है ना कि डीएनए नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं, इसके लिए जो हम स्टेन करते हैं ईटीबीआर, ये आप याद रखेंगे, इथीडियम ब्रोमाइड इसको बोलते हैं। इससे हम क्या करते हैं, स्टेन करते हैं, जो कि क्या करेगा, ऑरेंज कलर का डीएनए जो होता है, जब हम इसको देखते हैं ऑरेंज कलर का बैंड यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये आप हमेशा याद रखेंगे। बस बेसिक टेक्निक को हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे। This appears as specific restricted fragment length pattern. These length pattern जो होगा वो डिफरेंट होगा। फिर हम डीएनए के केस में हम सदर्न ट्रांसफर करते हैं, सदर्न ब्लॉटिंग करते हैं, क्योंकि हम जेल is a fragile होता है। It is necessary to remove the DNA from the gel and permanently attach कर दिया जाए सॉलिड सपोर्ट पर। This is accomplished by the process of southern blotting. The first step is to denature the DNA in the gel, which means that the double standard restriction fragment are chemically separated कर दिया जाएगा। ठीक है, द डीएनए को हम ट्रांसफर कर लेते हैं ब्लॉट पर। ब्लॉट कैसा होगा, nylon acts like a ink blotter and blots up. जैसे पीवीडीएफ मेम्ब्रेन यूज की जाती है, ये सब आपको पता ही होगा, तो आप इसको यहाँ पे ध्यान से इसको देख लेंगे। This process को हम क्या बोलते हैं, सदर्न ब्लॉटिंग बोलते हैं। इसके अलावा हम एक चीज़ और आपको यहाँ पे बता देते हैं जो एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, और आप सिंपल सा मैं ट्रिक आपको बता रहा हूँ। एक ये ट्रिक होती है स्नो स्नो ड्रॉप, ठीक है। तो डीएनए के केस के लिए सदर्न ब्लॉट होता है, आरएनए के लिए जो हम करते हैं वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नॉर्थन ब्लॉट होता है, और ओ से ओ का कोई मतलब नहीं है। प्रोटीन के लिए हमेशा हम कौन सी टेक्निक यूज़ करते हैं, वेस्टर्न ब्लॉट करते हैं। तो यहाँ से भी आपको क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाएगा, तो ये आप इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखिएगा स्नो ड्रॉप को, ठीक है। तो हम डीएनए के लिए सदर्न ब्लॉटिंग करते हैं। अब हम इसके बाद हाइब्रिडाइजेशन करेंगे। हाइब्रिडाइजेशन का मतलब है कि टू डिटेक्ट, हमको वीएनटीआर को डिटेक्ट करना है on the restriction fragment we use single standard radioactive phosphorus 32 का प्रोब यूज करते हैं, ठीक है। तो ये आप हमेशा याद रखेंगे, which have the base pair sequence जो कि कॉम्प्लीमेंट्री होगा वीएनटीआर के। Commonly we use a combination of at least 4 to 6 separate DNA probes use किया जाता है। Labelled probes are attached with the VNTR locus पर होगा और वो हाइब्रिडाइज कर जाएंगे। इसके बाद क्या करते हैं हम, ऑटो रेडियोग्राफी से उनको हम एक्सरे पर एक्सपोज करते हैं, जिससे हम उनको एनालिसिस करेंगे। Nylon membrane containing radioactive probe expose to x-ray specific band appears होंगे जब हम उनको एक्सरे पर देखेंगे। These bands are the areas where the radioactive probe bind करते हैं, ठीक है। The X-ray film called DNA signature of a person which is specific for each individual. The probability of the two unrelated individual having same pattern of location and repeat number of mini satellite is 1 in 10 billion in India. ठीक है, तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है, वेरिएबल नंबर टेंडम पे रिपीट होता है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये आपको याद रखा, रखना पड़ेगा, in India the centre for DNA fingerprinting के लिए जो स्टडी के लिए एक इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई है और उसका नाम है सीडीएफडी, जो कि कहाँ पर है, हैदराबाद में है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखना होगा, centre for DNA fingerprinting and diagnosis. Basically यहाँ से आपको याद रखना है क्योंकि अगर आप कल को पीएचडी के लिए भी जाते हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप इसको गूगल पे सर्च करके डिटेल में देखिएगा कि ये इंस्टीट्यूट में क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है, क्या टेक्निक करते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अब इसके बाद एप्लीकेशन क्या-क्या है, तो हम मान लीजिए कि कोई क्लेम टेस्ट होता है, जैसे आप जानते हैं कि कोई पैटर्निटी टेस्ट है, वहाँ पे कोई कह रहा है कि ये मेरा बेटा है या क्या चीज़ है, तो उस केस में हम इस मेथड से हम इस पूरे ही प्रोसेस को दिक-, मतलब कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है। फैमिली रिलेशनशिप को हम डिटरमाइन करते हैं, ठीक है। For identifying the true father DNA samples of child या मदर का किया जाएगा और उनको एनालिसिस किया जाएगा। इसके अलावा क्रिमिनल केस को सॉल्व करने में हम इसको यूज़ करते हैं, जो कि आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो इसका यूज़ है। तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कहीं पर कोई समस्या आती है तो आप बेसिकली आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें अगर आपको बहुत ज़्यादा नहीं समझ में आ रही है तो एटलीस्ट DNA FINGERPRINTING की जो बेसिक मेथड है कि जो मैंने आपको डिटेल में मैंने समझाया है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या है, जो मतलब जो लेस देन जो कोड करते हैं उनसे मतलब नहीं है, जो नॉन कोडिंग सीक्वेंस होते हैं वहाँ पे रिपीटेटिव।
डीएनए होते हैं, उस रिपीटेटिव डीएनए जो होते हैं वही मेथड होते हैं, ठीक है। सीजियम क्लोराइड मेथड मैंने आपको बताया, वीएनटीआर मैंने बताया, DNA FINGERPRINTING के हिस्टोरिकल अकाउंट को आपने देखा, तो उसी के बेसिस पे इस टेक्निक को यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। बाकी हम इसमें नेक्स्ट पार्ट में और भी टेक्निक्स को कवर करेंगे। बाकी आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much.